hello friends, kitchen mill में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ दिवाली की एक ऐसी स्पेशल मिठाई जो आपको सभी को बहुत पसंद आएगी। उसके लिए ना ही गैस की ज़रूरत पड़ती है, बनने में भी उसमें बहुत कम समय लगता है। दिवाली की स्पेशल मिठाई का नाम है chocolate diya. चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे बनाते हैं। इसके लिए हमें 24 मैरीगोल्ड बिस्किट चाहिए। बिस्किट का मैंने पाउडर बना लिया है, एकदम बारीक पीस लिया है इसको। मिल्क मेड लिया है, 2 टेबल स्पून Cocoa powder है, थोड़ा सा कोकोनट पाउडर लिया है। डेकोरेट करने के लिए कुछ सामान है। बादाम को मैंने इस तरह से काटा हुआ है, लंबे लंबे पीस में, मोटा। ये दो तरह के स्प्रिंकल्स हैं। स्टार्ट करते हैं कैसे बनती है। बिस्किट का जो पाउडर है उसमें हम 2 टेबल स्पून Cocoa powder है, इसको ऐड करेंगे। Cocoa powder बिस्किट के पाउडर का हम एक डो तैयार करेंगे। उसमें हम मिल्क मेड काम में लिया है, आप इसकी जगह Chocolate syrup भी ले सकते हैं। ये बहुत ही झटपट से बन जाती है। थोड़ा थोड़ा करके मिल्क मेड डालेंगे इसमें। मिल्क मेड उतना डालेंगे जिससे डो तैयार हो जाए। पहले इसको थोड़ा स्पून से मिक्स कर लेंगे, फिर थोड़ा सा डालेंगे। मिल्क मेड एक साथ नहीं डालना है, स्पून से अच्छे से डो नहीं बन पाएगा, इसलिए इसको हाथ से डो लगाएंगे। डो थोड़ा टाइट ही लगाना है इसका। ज़रूरत के अकॉर्डिंग इसमें मिल्क मेड डालते जाएंगे। डो को इस तरह से टाइट रखना है। डो बनकर रेडी है। इसमें मिल्क मेड 6 से 7 चम्मच काम में आया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा डो लेते जाएंगे और दिए की शेप इसको देंगे, दिया शेप दे लेंगे इसको। फ्रेंड्स देखिए, chocolate diya अपना रेडी है। इसी तरह से हम सारे दिए बना लेंगे। बच्चों को चॉकलेट बहुत पसंद होती है, आप उनके लिए इस दिवाली पर ये वाली मिठाई ज़रूर बनाना, उनको बहुत पसंद आएगी। जिसको भी चॉकलेट पसंद होती है वो सभी इसको लाइक करेंगे।
फ्रेंड्स, मैंने सारे दिए बना लिए हैं। मैंने एक इसमें लड्डू बनाया है, आप इसमें लड्डू भी बना सकते हैं इससे। इस तरह से दीपक बनकर रेडी है। अब इसमें कोकोनट पाउडर में इसको इस तरह से लगा लेंगे सारे दीपक से। इस तरह से थोड़ा थोड़ा इस पर लगा लेंगे कोकोनट पाउडर। दीपक है तो इसमें बत्ती भी होनी चाहिए, तो हमने जो बादाम के कटिंग की हुई थी इसको हम लगा देंगे। इसको इस तरह से हल्का सा दबा के चिपका देंगे इस पर। लड्डू को इस स्प्रिंकल्स में थोड़ा सा इस पर चिपका देंगे। देखिए लग रहा है ना कितना सुंदर। थोड़े थोड़े से स्प्रिंकल्स इसमें डाल देंगे, थोड़े से राउंड वाले भी डाल देंगे इसमें। तो फ्रेंड्स, chocolate diya बनकर रेडी है। आप भी इस दिवाली पर अपने घर पर ये ज़रूर बनाना, आपको बहुत पसंद आएंगे, आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएंगे। एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको हमारी recipe पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। बगल में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.